अंदर जाओ बेकार स्लाग तुम कभी भी एक स्लाग स्लिंगर नहीं बन सकते थैडियस कोई स्लाग अपनी इच्छा से तुमारे साथ काम नहीं करेगा फिर मैं कोई और आस्ता जूण लूँगा कोई बहतर आस्ता और फिर विल शेन तुम्हें पता चलेगा कि सब कुछ खो देने के बाद कैसा लगता है सालों तक मैंने पढ़ाई की बहुत महनद की टेस्ट पर टेस्ट भी किये स्लक्स के बारे में जितना भी जानना था मैं जान चुका था सिर्फ ये जानना बाकी था कि उन्हें वफादार कैसे बनाए और फिर मुझे कुछ इंट्रेस्टिंग मिला प्राचीन किताब जिसमें लिखा था कि कैसे प्राइमल फोसिल स्लक्स बनाती थी अच्छाई और बुराई के बारे में और काली टाकतों के बारे में जो हमारे नीचे रहती हैं जो बाहर आने के लिए बेताब थी फिर मुझे वो मिला गूल्स बनाने का राज पर जितना मुझे मिला उतना काफी नहीं था मुझे और चाहिए था मैंने उस काले पानी से एक्सपेरिमेंट्स करना शुरू कर दिया मैं काफी बार फेल हुआ मुझे पता था मैं कुछ ऐसा बना रहा हुआ हूँ जो अब तक किसी ने नहीं देखा होगा और आखिर कार मैं काम्याब हो गया पोर्टल का दर्वाजा खुला और उसने मुझे अंदर खेंच लिया वहाँ जाने से मेरे शरीर को नुकसान पहुँच सकता था पर मेरे लिए वो फाइदे मन्थ थाबित हुआ मुझे वो चाहिए जो तुम्हारे पास है डाग बेन ने मुझे काला पानी दिया और बदले में मैंने उनमें से एक को मेरे साथ आने की इजाज़त दे दी तुम्हें पता है ना काला पानी कितना खदरनाक है और वो डाग बेन मैं उनसे मिल चुका हूँ वो सलक्टर अबर कबजा करना चाहते हैं और फिर वो ताकतवर जरूर होंगे पर डाग बेन भोले भाले हैं वो किसी भी चीज़ के लिए मानेंगे बस उन्हें थोड़ा सा लालज देना होता है तुम्हें वो धोका दे रहे हैं ब्लाक देखेंगे काला पानी हाथ आते ही मुझे कुछ एक्सपेरिमेंट्स करने थे भूत की तरह दिख रहे हो अब मैं पहले से ज्यादा ताकतवर हो गया हूँ क्या वो स्लग है व्लाक तुमने उसके साथ क्या किया मैंने इससे बदला है इससे बहतर बनाया है ताकि तुम्हें हरा साकूँ विल्ट शेम वो दाकर जिसके बार में कभी किसी ने सोचा भी नहीं था तुम स्लग तेरा को बिगाड रहे हो तुम पूरे स्लग तेरा को बर्बाद कर दोगे प्लैक रोको इसे प्लैक प्लैक